जय माता दी मित्रों। मित्रों, Maa Kalka Astrology चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। मित्रों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं monthly prediction for Pisces ascendant May 2024। Meen लगन के जातकों के लिए मई माह का मासिक फल आइए आरंभ करते हैं। मित्रों, अगर आपकी लगन कुंडली के अंतर्गत यहां पर लगन में 12 नंबर लिखा हुआ है, इसका मतलब आपका meen लगन है, जो कि एक जल तत्व लगन है, द्विस्वाभाविक लगन है। विशेषतः आप अगर meen लगन के हैं तो आप में कहीं ना कहीं इमोशंस, भावनाएं बहुत अधिक पाई जाती हैं। आपका लविंग एंड केयरिंग नेचर है, आप बहुत ट्रांसपेरेंट नेचर के हैं। साथ ही आपकी पर्सनैलिटी थोड़ा सा कंपटीशन वाली पर्सनैलिटी आपकी बन जाती है। ये प्रभाव आप में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं कंफर्ट जोन में थोड़ा रहना, ये आपको, या जहां पर भी आप जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, वहां पर अपने कंफर्ट को ढूंढना या जो भी काम कर लिया उसका मुक्ति की कामना करना, ये कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा प्रिय भी रहता है। विश्वास के साथ आप लोगों से जुड़ते हैं और लोगों को अपना बनाने का पूर्णतः प्रयास करते हैं। अब देखिए, यहाँ पर मई माह के अंतर्गत विशेष लगन के ऊपर पहले देखें तो मंगल का, राहु का और बुध का प्रभाव रहने वाला है। ये मीन राशि के अंतर्गत रहेगा प्रभाव, और क्योंकि मंगल का जो गोचर है वो 23 अप्रैल से 1 जून पूरे मई माह आप देखेंगे मंगल राहु तो मिलेंगे मिलेंगे, बुध 10 तारीख तक मिलेगा आपको, सिर्फ मंगल राहु पूरे माह मई में मिलने वाले हैं। आप एक बार देखिएगा, इस महीने आप काफी बाल की खाल निकालते हुए नजर आएंगे। ये प्रभाव आप में बहुत ज्यादा रहेगा, मतलब किसी भी विषय के अंतर्गत बहुत डीप जाना, बिल्कुल उस तरीके का प्रभाव आप में बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। ये स्थिति देखने को मिलेगी। कड़वी वाणी का आप प्रयोग भी कर सकते हैं, ये भी खासकर 10 मई तक ये प्रभाव थोड़ा ज्यादा देखने को मिलेगा आपको कि आप ऐसा कुछ कर रहे हैं। अब यहां क्योंकि मंगल का प्रभाव अगर हम जाने पहले, तो मंगल भाग्य भाव के स्वामी बनकर भी आ रहे हैं और आपके धन भाव के स्वामी बनकर भी लगन पर आ रहे हैं। तो ये समय आप देखेंगे पूरे माह आपको भाग्य की वृद्धि तो कराने वाला दिखता है। आपके पास विशेष से अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं, अवसर आपको प्राप्त हो रहे हैं, लेकिन अब राहु का भी इंपैक्ट आएगा तो आप उन अवसर को कितना आप यूज कर पा रही हैं और कितना आप भोग कर पा करके आप आगे बढ़ पा रहे हैं, ये आप पर यहां पर निर्भर करेगा, क्योंकि राहु कहीं ना कहीं ऑब्स्टेकल भी देता हुआ आपको नजर आएगा। रुकावटें अड़चने भी आएंगी, आपको अवसर जरूर मिलेंगे, ये बात तय है कि भाग्य का साथ मिल रहा है, अवसर मिल रहे हैं, लेकिन वहां पर रुकावटें और अड़चनों के साथ है, मतलब स्ट्रगल करना पड़ेगा, तब जाकर आप अपने उन अवसर को, अपॉर्चुनिटीज को अपने लिए फलीभूत कर पाएंगे, अपने लिए अच्छा कर बना पाएंगे। तो ये प्रभाव देखने को मिलेगा। एक बात और कि मंगल और राहु के एक्सट्रीम लेवल की एनर्जी जब लगन पर आएगी तो इस पूरे माह आप देखोगे कि आप कहीं ना कहीं दिमागी स्तर पर आप बहुत चिंता भी ले रहे हैं, गुस्सा भी आप ज्यादा कर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो एक एक्सट्रीम लेवल की एनर्जी आपको मेंटल लेवल पर ज़्यादा देखने को आपको मिलती हुई दिखाई देगी। तो थोड़ा उत्तेजना में या क्रोध ज़्यादा करने में थोड़ा बचेगा, अपनी ऊर्जा को सही उपयोग आपको लगाना है। सर दर्द की थोड़ा शिकायत रह सकती है, स्वास्थ्य संबंधित परेशानी आपको बन सकती है। दोनों मैलेफिक लगन पर जल तत्व राशि मीन राशि में, ये कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट ये भी कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं इमोशनल टर्बुलेंस तो दिखता है। आप इमोशनली बहुत ज़्यादा सोच विचार में ज़्यादा लीन दिखाई देते हैं, तो ये भी प्रभाव आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। हो सकता है ये जो प्रभाव रहेगा वो कहीं ना कहीं यंगर सिबलिंग्स को लेकर थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इसका जो डिस्पोजिटर गुरु भी है वो भी थर्ड हाउस में गया है। एक बात ये कि आपके मीन लगन है और यहाँ पर मंगल राहु का संबंध जो कि धन भाव के स्वामी बनते हैं, ये कहीं ना कहीं परिवार का प्रेशर आपके ऊपर काफ़ी हाई है। आपकी सेविंग्स का मतलब कहीं ना कहीं सेकंड लॉर्ड आपका फैमिली है, आपका सेविंग्स है, और आपकी वाणी में वह थोड़ा कड़वी वाणी का शब्दों का प्रयोग करने से बचना है, गलत खान पान से आपको बचना है, और यहाँ पर कहीं ना कहीं परिवार का प्रेशर दबाव थोड़ा आएगा। कहीं ना कहीं आपको अपने परिवार की चिंता, सेविंग्स से रिलेटेड कुछ इश्यूज हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मीन राशि में हो सकता है किसी तरीके का इन्वेस्टमेंट आपने क्योंकि किया हो, क्योंकि इलेवेंथ लॉर्ड भी आपका शनि बारहवें घर में है और वहीं भाई आपका इलेवेंथ लॉर्ड भी बारहवें घर में है, वहीं आपका धन भाव का स्वामी भी राहु के साथ बारहवें घर की राशि मीन राशि के अंतर्गत है। तो ये बात तय है कि कुछ लॉसेस, कुछ खर्चे बहुत ज्यादा हुए हो पिछले कुछ समय के अंतर्गत, या कुछ बड़े इन्वेस्टमेंट आपने किए जिसको लेकर आप आ, काफी सोच विचार करते हुए दिखाई देंगे और इमोशनली थोड़ा टर्बुलेंस आपकी लाइफ में इस कारण से भी रह सकता है, परिवार के विषय के कारण के अंतर्गत भी रह सकता है। तो ये प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम देखें तो भाग्य वृद्धि भी हो रही है, अपॉर्चुनिटीज भी आ रही है, धन लाभ भी होगा। ऐसा नहीं कि धन लाभ नहीं होने वाला है, धन लाभ भी होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन स्ट्रगल के बाद, क्योंकि यहाँ पर आपका आय का स्वामी बारहवें घर में हो सकता है विदेश से, फॉरेन लैंड से, या फिर अगर आप हॉस्पिटल, कोर्ट वगैरह इत्यादि से जुड़े हुए हो तो वहां से आपको लाभ, आपको प्रॉफिट हो, ये हो सकता है। या दूर देश परदेश जैसे हमने कहा, वहां से आपको हो सकता है। गुरु की नवी दृष्टि, भाग्य की दृष्टि भी आपके नवम भाव, इलेवेंथ हाउस एकादश भाव पर है, जो ये बताती है कि अब आने वाले ये जो मई का माह से आपका जो जीवन चल रहा है, इस माह के अंतर्गत भी आपको, आपको आय वृद्धि भी आपको हो सकती है, आपको चाचा मित्र बड़े भाई बहनों का सहयोग, साथ लाभ, आपको ये सब चीजें मिल सकती हैं। लेकिन एक तो पहली बात जन्म स्थान से दूर का संबंध, क्योंकि नहीं तो जन्म स्थान पर रहते हुए ये उसके कारण तो आपके लिए चाचा मित्र बड़े भाई बहन क्या ला रहे हैं, बारहवां घर एक्टिवेट कर देंगे आपके लिए, थोड़ा इन्वेस्टमेंट करवा सकते हैं, आपके खर्चे करवा सकते हैं, तो वो चीज आपको लेके या आप उनके कारण आइसोलेशन में जा सकते हैं। थोड़ा ध्यान समझकर आपको चलना है। वहीं गुरु की दृष्टि, क्योंकि नीच घर को अपने देख रहे हैं गुरुदेव, तो यहाँ पर स्ट्रगल तो देंगे, किसके लिए स्ट्रगल देंगे? हार्डवर्क कराने वाले हैं, गेन्स को लेकर, प्रॉफिट को लेकर, इनकम को लेकर, तो आय वृद्धि जरूर करवा देंगे, लेकिन बहुत आपको स्ट्रगल यहां पर करना पड़ेगा। या किसी तरीके का अचीवमेंट, कोई अवार्ड आप लेना चाहते हैं किसी तरीके का, तो वो भी मिलेगा, लेकिन बहुत स्ट्रगल वहां पर दिख रहा है, तब जाकर आपको प्राप्त हो जाएगा। अब यहां पर अगर हम देखें तो मंगल की जो दृष्टियां हैं, तो मंगल की चौथी दृष्टि रहेगी आपके चतुर्थ भाव पर। कहीं ना कहीं आप चाहते हैं अपनी मदर का या अपनी मातृभूमि का सुख आपको प्राप्त हो, तो माता, मातृभूमि, भूमि, भवन, वाहन, सुख, घर का सुख आप प्राप्त करना चाहते हैं, उस कंफर्ट को, उस शांति को, इंटरनल पीस आप लेना चाहते हैं, उसके लिए आप बहुत प्रयत्नशील रहेंगे। और वहीं उसके इसके अंतर्गत बुध का नीच राशि का अंतर्गत होकर राहु के प्रभाव में, मंगल के प्रभाव में बहुत आप देखेंगे शुरुआती दस दिन तो आपको बहुत बोलना पड़ेगा। शुरुआती दस दिन आप बहुत बोल रहे हैं, और बोलने में भी क्योंकि मीन राशि के अंतर्गत है तो हो सकता है कि मंगल के प्रभाव में भी है, तो ये टोटल यहाँ पर डुअलिटी वाला प्रभाव रहेगा। कभी आप ऐसा आपको देखने को मिलेगा कि पहले आप विश्वास कर बैठोगे किसी के ऊपर, फिर आप आ, मंगल का ही प्रभाव आएगा, फिर आप कड़वा बोलना शुरू करेंगे, फिर डिटेलिंग में जाओगे आप, फिर सोच रहे हैं कि ये व्यक्ति क्या जुड़ गया है मेरे को, या कुछ गलत व्यक्ति, या कहीं ना कहीं गुस्सा क्रोध तब आप करते हुए दिखाई दोगे। तो ऐसा भी कुछ आपको देखने को मिल सकता है। ध्यान रखिएगा इस समय घर से संबंधित कोई बहुत दस मई तक, खासकर दस मई तक जब तक बुध और राहु का प्रभाव रहेगा, तो घर से संबंधित कोई बहुत बड़े डिसीजन, निर्णय लेने से आपको बचना है, आ, ये बात का ध्यान रखना है। साथ ही व्यापार से संबंधित, क्योंकि सेवेंथ लॉर्ड भी मरकरी बनता है, तो और वहां पे केतु पहले ऑलरेडी आपको आपका पार्टनर से मिस्टेक्स आपको दिख रही है या कहीं ना कहीं, आ, तो दस मई तक, खासकर दस मई तक ध्यान रखना है कि अपने घर से संबंधित, माता से संबंधित और व्यापार से संबंधित कुछ ना कुछ आपको इश्यूज या रिलेशनशिप या पार्टनर, विशेषतः आपका चाहे लाइफ पार्टनर हो चाहे बिजनेस पार्टनर, आपके लगन पर जाकर आपको थोड़ा पीड़ा पहुंचा सकता है। या तो उसके स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी हो गई, हो सकता है मदर का हेल्थ का इशू आ जाए, आपके लाइफ पार्टनर या बिजनेस पार्टनर रिलेटेड कुछ इश्यूज आ रहे हैं, हेल्थ का इशू आ रहा है उनको, और उसके कारण आप बड़े परेशान हो रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं, चिंतित हो रहे हैं कि क्या किया जाए, कैसे किया जाए। तो ये थोड़ा दिक्कतें आपको वहां पर, या उन्होंने कोई चीटिंग कर दी कि आप घर, आपने हो सकता है कोई प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी से रिलेटेड, घर से रिलेटेड कोई किसी ने फ्रॉड कर दिया आपके साथ, चीटिंग आपके साथ हो गई, धोखा आपको दे दिया है, तो कहीं ना कहीं वही पहले विश्वास किया, फिर धोखा खाया, उसके बाद आप फिर कड़वा बोल रहे हैं, फिर आप डिटेलिंग कर रहे हैं, फिर आप जा रहे हैं, डीप जा रहे हैं, वहां पर देख रहे हैं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ये थोड़ा स्थिति यहाँ पर मरकरी बुध के प्रभाव में शुरुआती दस दिन भी आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं मंगल का प्रभाव भी, और वैसे भी मंगल के केतु का चल ही रहा है प्रभाव, और मंगल की दृष्टि भी आएगी, तो ये प्रभाव के अंतर्गत थोड़ा दाम्पत्य जीवन के अंतर्गत थोड़ा उग्रता रहेगी, लेकिन फिर भी अच्छी बात यह है कि गुरु की दृष्टि आ रही है, तो अब अंडरस्टैंडिंग, मतलब पहले लड़ाई झगड़ा हो सकता है, केतु का प्रभाव है तो हो सकता है बिना किसी बात के समझ कुछ आ नहीं रहा था, मंगल का प्रभाव आया, झगड़ा हो गया, उसका गुरु का प्रभाव आया, फिर थोड़ी देर बाद नॉर्मल हो गया। ऐसी स्थिति आपको देखने को अपने लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर को लेकर मिल सकती है। कहीं ना कहीं लाइफ पार्टनर की लाइफ के अंतर्गत थोड़ा सा इश्यूज ऐसे आ सकते हैं, कुछ ऐसी प्रॉब्लम जो समझ में ना आ रही हो, तो ऐसी बिजनेस में भी आपको आएगी, लाइफ पार्टनर बिजनेस पार्टनर के साथ भी कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग या कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स जो अनसोल्वेबल भी दिखें या जो समझ से बाहर की हो, कुछ इस तरीके की चीजें आएंगी, कुछ नेगेटिविटी भी आप देखने को मिल सकती है। अच्छा, लेकिन उसका सॉल्यूशन भी अब आपको इस मई माह से मिलता हुआ भी दिखाई देगा, तो उस दृष्टि से भी अच्छा कहे जाएगा। वही मंगल की आठवीं दृष्टि रहेगी आपके अष्टम भाव पर, जो कि आपका कहीं ना कहीं रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से भी टाइम अच्छा रहेगा, आ, लेकिन कहीं ना कहीं ससुराल पक्ष से मतभेद हो सकते हैं, थोड़ा परेशानी बन सकती है, वहां पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि कुछ गलत बोलने से, कड़वा बोलने से आपको बचना है, लेकिन रिसर्च के लिए अच्छा ये रहेगा। अब हम आगे अगर हम बढ़े तो सूर्य का प्रभाव जाने और इससे पहले लग्नेश को देख लेते हैं, क्योंकि मंगल राहु को तो हम देख ही रहे हैं और राहु लग्न पर आपकी, आपके सर पर प्रेशर बहुत आ रहा है, ठीक है। वहीं डिस्पोजिटर गुरु, जो कि गुरु दशमेश भी बनते हैं, लग्नेश भी बनते हैं तीसरे भाव में। हाँ, गुरु का राशि परिवर्तन हो चुका है, तो यहां से तीसरे भाव के अंतर्गत जब गुरु जा रहे हैं यहाँ पर, अब तो अब मई माह से अब आपको क्या देखने को मिलेगा कि आपका एक तो शॉर्ट ट्रैवलिंग बहुत बढ़ जाएगी, शॉर्ट के लॉन्ग भी, मतलब क्योंकि यहां से गुरु की दृष्टि नाइन्थ को भी रहेगी, तो कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, यात्राएं होती हुई दिखाई देगी। कहीं ना कहीं आपका ध्यान आपके यंगर सिबलिंग्स को लेकर, अपने आस पड़ोस के लोगों को लेकर, या अपने documents, paper related, communication related इन चीजों को, या वीजा से संबंधित इन चीजों की तरफ बहुत ज्यादा ध्यान जाता हुआ दिखाई देगा। ट्रैवलिंग को लेकर भी ये रहेगा। अब यहां पर ये भी रहेगा कि कहीं ना कहीं क्योंकि ये टॉरस साइन के अंतर्गत आ रहा है, थर्ड हाउस में आ रहा है, तो एक तो ये रहेगा कि आपको कहीं ना कहीं खाने पीने का ध्यान रखना पड़ेगा, अपने आस पड़ोस के लोगों का खिलाना भी चाहिए। इस समय अगर खिलाओगे तो भाग्य की वृद्धि होगी। बहुत अच्छी बात बता रहे हैं कि इस समय अगर आप खिलाओगे, क्योंकि सीधी दृष्टि भाग्य भाव पर रहेगी, तो जहां थर्ड हाउस में अगर आप अपने यंगर सिबलिंग्स को आप खिलाते, खाना खिलाते हैं, भोजन कराते हैं, अपने आप आस पड़ोस के व्यक्ति को, पड़ोसियों को खिलाते हैं, या घर के बाहर अगर कोई व्यक्ति आता है, साधु संत महात्मा आता है, उसको अगर आप भोजन देते हैं, खाना खिलाते हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपके अध्यात्म, धार्मिक वृद्धि, धर्म कर्म में या स्पिरिचुअली ग्रोथ तो आपको कराएगा ही कराएगा। साथ ही आपकी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम जो सोल्व नहीं हो रही थी वो भी सोल्व होगी, भाग्य का साथ मिलेगा, आपको लाभ प्राप्त होगा। कहीं ना कहीं उस दृष्टि से भी ये अच्छा होता हुआ आपको दिखाई देगा। हाँ, अभी साथ ही जिन व्यक्तियों की शादी नहीं हो रही है उनके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा कि अगर आप आस पड़ोस के व्यक्तियों के को आप कुछ मीठा खिला रहे हैं या भोजन करा रहे हैं, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। गुरु की दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर है, ये विवाह कराने वाली रहेगी। आपका बिजनेस भी स्टार्ट करा सकते हैं, विवाह करा सकते हैं, पार्टनरशिप करा सकते हैं, लेकिन हाँ थोड़ा भी केतु का प्रभाव जब तक है तो वहां पर मिसअंडरस्टैंडिंग थोड़ा या मतलब आ, कहीं ना कहीं समझ से परे एक जाकर एक स्थिति ऐसी बनी रहेगी, कुछ ना कुछ कंफ्यूजन बना रहेगा अपने पार्टनर को लेकर, क्योंकि कहीं ना कहीं पार्टनर के थ्रू आपको कुछ ऐसी हेडलेस एक्टिविटी आपको देखने को मिल जाएगी जिसके कारण आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। ये बात ध्यान रखना है कि इस समय जैसे हमने कहा कि परिवार का प्रेशर तो आ ही रहा है, साथ ही नाइन्थ लॉर्ड मंगल राहु के साथ लगन पर है। हो सकता है कि फादर की हेल्थ का भी इशू आए, गुरु की हेल्थ का इशू आए, मतलब कहीं ना कहीं फादर रिलेटेड इश्यूज भी आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसके कारण आप थोड़ा चिंतित हैं, उग्र हैं, थोड़ा इस तरीके का इमोशनल टर्बुलेंस आपको उनको लेकर आ रहा है, तो उनके हेल्थ का भी, स्वास्थ्य का विशेष आपको ध्यान रखना है।
अब एक स्थिति और जानिए कि यहाँ गुरु थर्ड में जा रहे हैं, ट्रैवलिंग भी बता रहे हैं आपको, ये भी बताया कि अगर हो सकता है कि बहुत सारे काम अगर आप कैसे अटके हुए थे, जो कुछ पेपर वाले थे वो पेपर वाले काम बनते हुए नजर आएंगे, डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड काम बनते हुए नजर आएंगे। हाँ, दस मई तक जब तक बुध राहु है तब तक तो आपको वहां पर बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। दस मई का धीरे धीरे ये आपके काम हो सकते हैं। जिनको वीजा के लिए अप्लाई करना है वो सब चीजें बहुत अच्छा टाइम रहेगा, आपके लिए फायदा रहेगा, हो जाएगा काम आपका। हाँ, गुरु मरण कारक स्थान के अंतर्गत हैं, ये थर्ड हाउस में गुरु मरण कारक स्थान में है और सूर्य से भी अभी अस्त भी होंगे। ये सूर्य को अभी हम बताएंगे तब आपको बताते हैं। तो यहां पर क्या होगा आपके लिए कि मरण कारक स्थिति में जब गुरु जाएंगे, ये पूरे साल अब आपको एक ऐसे काम भी करने पड़ेंगे आपको कि जिसमें आप थोड़ा सा एक होता है ना कि कंफर्टेबल फील ना करें कि या आपकी जो योग्यता है उससे कम मुकाबले का काम आप कर रहे हैं, या क्योंकि जुपिटर है, जुपिटर का काम ऐसे एज ए कंसल्टिंग वर्क होता है, लेकिन यहाँ पर आपको हो सकता है कुछ ऐसा राइटिंग का काम मिल जाए जो कॉपी पेस्ट आप कर रहे हो, ठीक है, तो थोड़ा इस तरीके का काम आप कर रहे हैं तो वो भी स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। और वहीं गुरु की नवी दृष्टि आपको बता ही दिया कि आपको आय वृद्धि, लाभ, प्रॉफिट ये कराएगी, लेकिन स्ट्रगल के बाद देगी, वो सब चीजें होंगी, यात्राएं होंगी, धर्म कर्म के काम होंगे। हाँ, गुरु और शनि दोनों का ट्रांजिट नाइन्थ हाउस है, नाइन्थ हाउस फुल एक्टिवेशन में है, तो ये बात तय है कि अब से आपके पिता से संबंधित, गुरु से संबंधित, धर्म से संबंधित, उच्च शिक्षा से संबंधित, हायर लर्निंग से रिलेटेड कुछ ना कुछ इवेंट अब आपके होते हुए दिखाई देंगे ही देंगे। अच्छे बुरे डिपेंड करेगा आपके चार्ट पर भी, हाँ, लेकिन ये इवेंट आपके होते दिखाई देंगे। जो व्यक्ति सोच रहे थे कि भाई अब आपको पीएचडी के लिए जाना है या आपको मास्टर करनी है, बेसिकली मास्टर करनी है, पीएचडी करनी है, उनके लिए भी टाइम बहुत अच्छा रहने वाला है, उनको लाभ मिलेगा, फायदा मिलेगा, तो उस दृष्टि से अच्छा रहेगा। अब यहां देखिए गुरु जो है ना अस्त सूर्य से, तो अभी पहले सूर्य का प्रभाव जान लेते हैं। सूर्य का प्रभाव चौदह मई तक मेष राशि में आपके सेकंड हाउस में रहेगा, सिक्स्थ लॉर्ड आपके फैमिली के भाव में जा रहा है। कहीं ना कहीं आप क्या, आपके साथ क्या होगा कि आपके जो परिवार के अंतर्गत है ना, वहां पर गवर्नमेंट का कुछ इन्वॉल्वमेंट आएगा या कहीं ना कहीं किसी हायर अथॉरिटी का आएगा, या आप अपनी वाणी के थ्रू, बहुत अथॉरिटी के थ्रू डोमिनेट अपनी फैमिली को करते हुए नजर आओगे। तो ये प्रभाव, हाँ, इस समय के अंतर्गत कुछ लोन रिलेटेड कुछ एक्टिविटी वो भी संबंध आपको देखने को मिलेगा, तो ये प्रभाव आप जान पाएंगे। और थोड़ा अपनी वाणी पर आपको थोड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि कहीं ना कहीं रिलेशन इश्यूज हो सकते हैं, रिलेशनशिप इश्यूज, और वो कहीं ना कहीं बोलने के कारण, क्योंकि कहीं ना कहीं आप चौदह मई तक तो सूर्य अथॉरिटी पावर आप दिखाओगे अपने परिवार के अंतर्गत, वो प्रभाव वो प्रभाव वहां पर देखने को मिलेगा, या परिवार के लोग थोड़ा अपने थोड़ा स्वाभिमानी प्रवृत्ति वहां पर बढ़ेगी, तो वो एक स्थिति भी आप फेस कर सकते हैं इस समय के अंतर्गत। क्योंकि यहाँ का जो डिस्पोज जो, जो सूर्य का डिस्पोज मंगल राहु के साथ रहेगा, वो कहीं ना कहीं धन के कारण ये थोड़ा स्थिति रहेगी। आप क्योंकि आपने इन्वेस्टमेंट किया हो सकता है लोन लेकर किया हो, तो जिसके कारण आप थोड़ा ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं, ये स्थिति देखने को मिल सकती है। हाँ, सूर्य की दृष्टि अष्टम पर रहेगी तो ये कहीं ना कहीं गुप्त ज्ञान के लिए बहुत अच्छा रहेगा, या कुछ ऐसा वर्क जहां पर आपको अंधेरा हो और लाइट चाहिए हो, तो वो ज्ञान की दृष्टि, तो वो ज्ञान की दृष्टि बहुत अच्छे से काम भी करते हुए दिखाई देगी। वहीं सिक्स्थ और थोड़ा फैमिली के अंतर्गत किसी ना किसी धन के कारण या कहीं ना कहीं वहां पर थोड़ा विवाद स्थिति, विवादित स्थिति बन सकती है, थोड़ा संभल कर चलना है। सिक्स्थ लॉर्ड जैसे ही गुरु को भी अस्त कर रहे हैं थर्ड हाउस में जाकर, अब आपका राइटिंग और आपका कम्युनिकेशन या आपकी स्पीच के थ्रू आप अपने काम के अंतर्गत भी, अपनी पर्सनैलिटी को लेकर भी कहीं ना कहीं अपने आप को थोड़ा सा कमजोर बना सकते हैं, ये बात ध्यान रखना। और कुछ आप ऐसा लिखते हुए नजर आएंगे जिसके कारण थोड़ा झगड़ा हो जाए या कुछ सामने वाला भड़क जाए, ऐसा कुछ हो सकता है, क्योंकि रोग रिपुरिन झगड़े का स्वामी, कन्फ्लिक्ट्स का स्वामी सूर्य बनता है आपके चार्ट में, और यहाँ पर गुरु को अस्त कर रहा है जो कि लग्नेश आपका कर्मेश है, तो कर्म स्थान पर भी स्थिति दिख सकती है और आपकी खुद की पर्सनैलिटी आपको लेकर भी ये हो सकता है। और थोड़ा हेल्थ रिलेटेड इश्यूज भी हो सकते हैं जिसके कारण आपको कहीं जाना पड़े, वो चीज होना पड़े, तो वो सब हो सकती है। और कुछ ऐसा खाना पड़े जो थोड़ा आ, खाने के लिए, देखो यहाँ पर अगर हम देखें तो यह दो स्थिति बनेगी कि अगर आपके चार्ट में दशा बड़ी खराब चल रही है तो फिर खाना ऐसा आ, खाना पड़ रहा है, हो सकता है आप आ, कहीं ऐसी जगह जाएं, हॉस्पिटल भी जाएं तो खाना ऐसा खाना पड़ रहा है जो बड़ा खराब हो, या आप अपने या फूड के लिए ट्रैवलिंग हो सकती है, यात्रा हो सकती है, हो सकता है किसी पार्टी में जाए, ये भी संभावना बनती है। और ये संभावना तब बनती है जब शुक्र का गोचर वृषभ में आ जाएगा। शुक्र का गोचर जो वृषभ में आएगा वो तेईस अप्रैल से लेकर उनतीस जून तक मेष और वृषभ के अंतर्गत यहां पर देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये स्थिति आपको देखने को मिल जाएगी। अब देखो आगे अगर हम बढ़े तो यहां गुरु का प्रभाव जान लिया, सूर्य का प्रभाव यहां हमने देखा, सूर्य की दृष्टि भी आपके नाइन्थ हाउस में है। सूर्य का जो देखो प्रभाव रहेगा, जैसे ही इस माह पिता का थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, फादर के कारण थोड़े इश्यूज यहाँ पर आपको बन सकते हैं, उनके हेल्थ का विशेष ध्यान आपको रखना है। हाँ, अब देखिए इसके बाद मंगल हम देख चुके हैं, बुध का प्रभाव, बुध आपके चतुर्थेश हैं, सप्तमेश हैं, लगन पर हम बता ही चुके हैं। धन भाव के अंतर्गत जब हम बताएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ प्रॉपर्टी से रिलेटेड आप हो सकता है कि किसी तरीके के लाभ के लिए, मतलब यहाँ हो सकता है हो सकता है कोई प्रॉपर्टी आप सेल करके बेच करके और उसके बाद कुछ प्रॉफिट लेना चाहते हैं, उस दृष्टि से अच्छा है। और कहीं ना कहीं पार्टनरशिप से भी यहाँ पर गेन आपको मिलेंगे। दस मई के बाद ये प्रभाव देखने को मिलेगा, इससे पहले थोड़ा स्थिति खराब है, ये बात का ध्यान रखना है। हाँ, लेकिन बिजनेस से, पार्टनर से, आपका स्पाउस से आपको जो गेन होंगे वो आपको दस मई के बाद अच्छे खासे होते हुए दिखाई देंगे, या अपने कम्युनिकेशन के थ्रू भी मतलब कुछ ऐसा वहां पर कुछ स्टार्टिंग करके आप कुछ यहाँ पर गेन करते हुए दिखाई देंगे, तो वो भी स्थिति देखने को मिलेगी। हाँ, अब इसके बाद देखिए यहाँ पर शुक्र का प्रभाव जैसा कि हम बता रहे पच्चीस अप्रैल से उन्नीस मई तक तो मेष में और उन्नीस मई के बाद बारह जून तक वृषभ के अंतर्गत रहेगा। मतलब उन्नीस मई तक मेष राशि में शुक्र रहेंगे, जो कि अष्टमेश हैं, आपके तृतीयेश हैं, सेकंड हाउस के अंतर्गत हैं। अब ये शुक्र आपको यहाँ पर हाँ सडन गेन आपको दे सकते हैं, आपको कुछ गुप्त विद्याओं से, गुप्त ज्ञान के थ्रू वहां से आपको गेन दे सकते हैं, सडन तरीके से गेन आपको यहाँ पर रहेगा। कहीं ना कहीं आप प्यार फैमिली के अपने मतलब परिवार के अंतर्गत प्यार पाने के लिए थोड़ा ललायत रहेंगे इस समय के अंतर्गत, और वहाँ आप चाहते हैं बहुत कुछ देना उनको, तो उस चीज़ के लिए भी आप बहुत आ, सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तो ये भी एक प्रभाव देखने को आपको मिल सकता है। इसके बाद जैसे इसके बाद शुक्र का जो प्रभाव आएगा यहाँ तीसरे भाव के अंतर्गत आएगा उन्नीस मई से उन्नीस मई से बारह जून तक। यहाँ पर देखो कहीं ना कहीं आर्टिस्टिक क्रिएटिव टैलेंट आपका राइटिंग को लेकर, कम्युनिकेशन को लेकर, प्रेजेंटेशन को लेकर बढ़ता हुआ दिखाई देगा। कहीं ना कहीं आप फर्स्ट क्लास एसी में एक अच्छी ट्रैवलिंग आप यात्रा कर सकते हैं, मतलब कहीं ना कहीं मतलब एक कंफर्टेबल जोन के साथ आप कंफर्ट के साथ आप ट्रैवलिंग करना चाहेंगे बहुत रिहायशी तरीके से, तो वो सब यहाँ पर होता हुआ दिखाई देगा। इस समय आप चाहेंगे कि आप अपने यंगर सिबलिंग्स, आस पड़ोस के व्यक्तियों को बहुत कुछ दें और भोजन कराएं, खिलाएं पिलाएं, तो ये थोड़ा प्रभाव आपका बढ़ेगा इस समय के अंतर्गत। और यहाँ पर आपके आपको ज्ञान की दृष्टि से ये एक समय काफ़ी अच्छा रहेगा इसके बाद, तो ये भी प्रभाव देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप प्लान करना सोच रहे थे कि आप संतान प्राप्ति चाह रहे थे, तो उसके लिए थोड़ा अभी विलंब है, तो अभी यहाँ पर परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा उसके लिए, तो उसके लिए भी समय अच्छा नहीं कहा जाएगा। वहीं शनि का जो गोचर चल रहा है, जो कि इलेवेंथ लोड है, ट्वेल्थ लोड बोलकर ट्वेल्थ हाउस में शनि का गोचर है। शनिदेव, एक बात ध्यान रखना, गलत काम करने से बचना है। अभी बारहवीं के घर में और बारहवीं की राशि में मैलेफिक है पूरे, बारहवीं राशि में मंगल राहु हो गए, केतु का प्रभाव हो गया, और शनि का जो प्रभाव है वो बारहवें घर के अंतर्गत है। ठीक है, कोई भी गलत काम करने से बचना है, नहीं तो यहाँ पर जेल तक हो सकता है, हॉस्पिटल, मतलब आप गलत खान पान है हॉस्पिटल चले जाओगे, गलत तरीके से कमा रहे हो, गलत तरीके के काम में इन्वॉल्व हो, कर्म गलत खराब कर रहे हो तो फिर जेल जा सकते हो। और अदरवाइज अगर आप फॉरेन से कनेक्टेड है तो आपके लिए अच्छा है, तो ध्यान रखना है। वहीं शनि का प्रभाव कंस्ट्रक्शन का ग्रह बारहवें घर में, ये आपसे कुछ हॉस्पिटल कंस्ट्रक्शन करवा सकता है, फॉरेन जाकर आप कुछ घर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, या फॉरेन में रह रहे हैं वहाँ कंस्ट्रक्शन हो सकता है, और वहाँ जुड़कर गेन आप करा सकते हो, या कुछ टेक्निकल उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी वहाँ पर भी होता हुआ दिखेगा। वहीं ये आपका बहुत सारा इन्वेस्टमेंट शो कर रहा है कि जहाँ आप कुछ बहुत लोगों की चैरिटी के लिए उस दृष्टि से आप कुछ बड़ा कुछ बनाना सोच रहे हो, लंबे समय के लिए कुछ ऐसा कुछ करना सोच रहे हो, तो उस दृष्टि से भी ये समय आपके लिए चल रहा है। वहीं आप देखिए शनि का प्रभाव रहेगा, तीसरी दृष्टि रहेगी आपके सेकंड हाउस पर, थोड़ा आपकी सेविंग से रिलेटेड इश्यूज तो दिखते हैं, जो हम शुरू से बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं सेविंग रिलेटेड इश्यू है, कुछ आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो वो चीज़ इश्यूज यहाँ पर दिखते हैं, और जिसके कारण पारिवारिक स्थिति भी थोड़ा दिक्कत में है, फैमिली वैल्यू को लेकर, फैमिली को लेकर थोड़ा परेशानी बन रही है। वहीं शनि का प्रभाव रहेगा आपके सिक्स्थ हाउस पर। शनिदेव का प्रभाव सिक्स्थ हाउस के अंतर्गत जो दृष्टि पड़ रही है वो कहीं ना कहीं शनि शनि आपके रोग रिपु ऋण को वो खत्म करने का प्रयास करेंगे, तो उस दृष्टि से भी रहेगा। लेकिन शत्रु के भाव पे तो वहां पे बहुत स्ट्रगल के बात है, बहुत शनि शनि, बहुत धीरे बहुत धीरे बहुत स्ट्रगल, वो एक कर्म यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। वहीं शनिदेव की दशम दृष्टि, कर्म दृष्टि, वृश्चिक राशि मंगल के घर शत्रु घर पर ही है, लेकिन भाग्य पर गुरु और शनि का दोनों का प्रभाव। आप कहीं ना कहीं अगर आप उच्च शिक्षा हायर एजुकेशन में जा रहे हैं तो वहां पर भी देखो स्ट्रगल आ रहा है, काफी स्ट्रगल बढ़ रहा है। ये बात तो पूरे चार्ट में दिख ही रही है कि स्ट्रगल के साथ आपको सब कुछ प्राप्त हो रहा है, भाग्य का साथ तब मिलेगा कर्म करके विशेषता यहाँ पर, क्योंकि शनि का प्रभाव बारहवें घर में आप हो सकता है बहुत अकेले होकर तब आप अपने इस युद्ध को लड़ें। और कहीं ना कहीं युद्ध में भी कमजोर हो रहे हैं अब तो, क्योंकि गुरु थर्ड हाउस में जो युद्ध स्थान है, गुरु के हाथ में तो कलम होती है और वहां पर उसके हाथ में तलवार, तो वो एक स्थिति या गुरु तो कंसल्टिंग तरीके से मतलब काम कर देते हैं और वहां पर उनको एक युद्ध स्थान के अंतर्गत खाली स्थान जो थर्ड हाउस होता है वहां पर बिठाया गया है। तो वो थोड़ा थोड़ा काम ऐसा है कि आपको के थोड़ा नेचर से एक अपोजिट काम आपको मिल रहा है, या आपसे वो काम कराया जा रहा है जो कहीं ना कहीं आपकी योग्यता से बहुत कम का था काम, वो चीज़ आपके लिए सूट नहीं कर रही है। तो वहाँ यही आपको काम को लेकर, अपनी पर्सनैलिटी को लेकर थोड़ा सा आपको स्ट्रगल यहाँ पर रहेगा। पिता की जिम्मेदारी, गुरु धर्म कर्म के काम बढ़ेंगे, वहां से संबंधित कुछ अच्छा करते हुए दिखाई दोगे, वो वो भी स्थिति यहाँ पर देखने को आपको मिलेगी। आप देखिए यहाँ पर शुभ दिन एक से दो, छह से आठ, आठ से दस, तेरह से पंद्रह, पच्चीस से सत्ताईस, सत्ताईस से उनतीस, ये दिन आपके लिए शुभ हैं। अशुभ दिनों में दो से चार, चार से छह, तेरह से पंद्रह, पंद्रह से अठारह, अठारह से बीस, बीस से तेईस और उनतीस से इकतीस, ये दिन अशुभ हैं। एक बात ध्यान रखना, गुरु और शुक्र अस्त हैं। सात मई से छह जून तक गुरु और शुक्र तेईस अप्रैल से उनतीस जून। तो मई माह के अंतर्गत अगर ग्रह प्रभाव को देखा जाए, अगर आप बिल्कुल नहीं मानते किसी तरीके के मुहूर्त को, तो आप हो सकता है शादी कर लें, लेकिन क्योंकि गुरु की दृष्टि आ जाएगी तो शादी हो सकती है, लेकिन मुहूर्त को अगर ध्यान में रखें तो गुरु शुक्र अस्त होने पर शादी करना यहाँ पर अच्छा नहीं रहेगा। तो ये बात का आपको ध्यान रखना कि यहाँ पर योग वैसे मुहूर्त के हिसाब से वो नहीं बनते हैं। यात्रा के योग में अकस्मात यात्रा पंद्रह से अठारह, बीस से तेईस की, मनोरंजन के लिए यात्रा करना चाहते हैं अठारह से बीस की, धार्मिक यात्रा आठ से दस, अठारह से बीस, तेईस से पच्चीस की, अस्पताल गुरु के आश्रम खुशी या खर्च संबंधित यात्रा दो से चार, उनतीस इकतीस की और कष्ट के साथ यात्रा आठ से दस की। ट्रैवलिंग तो अब आपकी होती ही रहेगी, या कह सकते हैं जीवन में भागदौड़ बढ़ने वाली है, भागदौड़ भी बढ़ेगी, बात का ध्यान रखना। अमावस्या आठ मई की रहेगी, पूर्णिमा तेईस मई की रहेगी, वैशाख कृष्ण एकादशी आपकी चार मई की रहेगी और वैशाख शुक्ल एकादशी मोहिनी एकादशी जो रहेगी उन्नीस मई की रहेगी। उपाय क्या करने चाहिए? हनुमान चालीसा का पाठ आपको करते रहना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करिएगा। मीठा पानी आप शरबत बांट सकते हैं, आप अपने आस पड़ोस के व्यक्ति को पिलाइए या आस पड़ोस के व्यक्ति को मीठा खिलाते रहिए या पड़ोसी के या द्वार पर आए साधु को भोजन कराते रहिए, वो जरूर करना है। स्ट्रीट डॉग की सेवा करते रहनी है, सूर्यदेव को जल चढ़ाना है और शरबत नहीं भी पिलाए, मतलब वहां पर गन्ने का रस भी आप पिला सकते हैं। खासकर दस मई को अक्षय तृतीया रहेगी। अक्षय तृतीया पर अगर आप गन्ने का रस पिलाते हैं, पहले भगवान शिव का, शिव, शिव के शिवलिंग पर जब आप अभिषेक करके गन्ने के रस से, उसके बाद आप गन्ने के रस को सभी को निःशुल्क आप पिलाइए सभी को, और ऐसा करने से आप बहुत बड़े पुण्य को अर्जित करते हैं और आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सोल्व होने वाली है। इवन आपके भाग्य का मालिक, क्योंकि राहु के प्रभाव में ही तो बात है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ भाग्य के मामले में अड़चन है, भाग्य वृद्धि भी दिखा रहा है क्योंकि लगन से संबंध बना रहा है। तो आप अगर देख रहे हैं कि आपको अगर कोई अपॉर्चुनिटी आ रही है और आपको चाहिए कि वो जो जितनी भी प्रॉब्लम्स है उसकी चली जाए, कि वो उसके बीच का ऑब्स्टेकल्स ना आए, तो फिर आपके लिए बहुत अच्छा उपाय रहने वाला है कि दस मई को अक्षय तृतीया पर खूब गन्ने का रस आप लोगों को पिलाइए और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो मित्रों, जानकारी अगर आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता दी।